मीव एक नहेंती हाउस वाइफ है पर उसमें ज्यादा सबर नहीं है खास तोर से जब उसकी फैमिल्य उसके काम की तारीफ नहीं करती हनी तुन स्क्रीम के सामने आ रही हो ये किस तरह की न्यूज है मिया बहुत सारे स्वीट्स खाना हेल्दी नहीं होता इसकी जगा पर तुम अपनी मौम के साथ भैस मत करो चस्चिन तुम फिर से कर रहे हो कितनी बार मैंने तुम्हें कहा है कि काउच पर चिप्स मत खाया करो इसके टुकडे रहे जाते हैं लगता है इस घर में कोई मेरी बात नहीं सुनने वाला कितनी बार ये तो ग्राउंड हॉक डे जैसा लग र रिजोर्ट मैं आ रही हूँ तो मैं ओट में खा रही हूँ देखो बीबी क्या तुम मुझे फ्राइंक पैन पास कर सकती हो ये ठीक है गुद बाई ये मुझे पसंद है आउच मेरा पीड मॉम यम मेव मुझे जिप्स ला कर दो में बाउम हाँ क्या मुझे किसी ने बुलाया आपका कॉक्टिल मैम बहुत बहुत शुक्रिया और वो हमें अकेले किसे छोड़ सकती है मुझे विश्वास नहीं होता बहुत हो गया मैं पुलिस को कॉल कर रही हूँ वो हमारी मदद जरूर करेंगे हलो रुको मेरे पास इससे बहतर आइडिया है कौन सा बहतर आइडिया खाओ शुरू करो मेरी बेटी सब कुछ खालो जो तुम चाहती हो खै यह असान है और याद रखो यह सम मॉमी के लिए वो हमेशा आ जाती है जब हम जंग फूट खाते हैं इसलिए यह काम गरना चाहिए मीव देखो हमने सब खा लिया लेट्स बहुत गंदे हो चुके है इन्हें दोना पड़ेगा ओ तुम वहाँ देखो और मैं जाकर बैडरूम में देखता हूँ जब मीव उनका मेड़े बिना पूछे निकाल लेती है तो मॉम हमेशे आ जाती है और इस बात का फाइदा उठाए जा सकता है गुड़बाई मॉम के परफ्यूम और हैर स्प्रे थोड़ा सा और अच्छो एउव बहुत बुरा है पर अभी मेरा मन नहीं भरा वा बहुत चारा सामान ये कुछ खास नहीं है ये भी नहीं ये भी नहीं है पर ये बिलकुल ठीक है ठीक है मॉमी को बहुत जादा डर लगन वाला है उप्स तूट गया क्या आपने ये देखा चलो बाग ये बढ़ो मैंने सुना है ये पैचेस बहुत महेंगे होते हैं ओ वाइप्स मॉम को इस तरह की गंदेगी को देखकर दौरते हुए आना चाहिए क्या वो आएगी मॉमी आप कहा हूँ प्लीज वहां पसाओ ड ज़्यादा गंदी चीज़े चलो दोस्तों और महिनत करो जाल तैयार हो चुका है मैं इंतजार करूंगा और यह बहुत गलत है पकड़ लिया और अब विट्री डांज मॉमी को किस ने पकड़ा मैंने पकड़ा अब बहुत हो चुका इस बार मैं पुलिस को कॉल कर रही हूँ हलो मदद करो मेरी मॉम गायब हो गई है तो तुम कह रही हो तुमने लास्ट टाइम उन्हें सफाई करते ह अगर ऐसा है तो एक रास्ता है यह प्रोफेशनल पर छोड़ दो और अब इंतजार करो नहीं सारे मर्द एक जैसी ही सोचते हैं लगता है सौक प्लान काम नहीं आने वाला है कहीं मत जाओ दोस्तों सब कुछ ठीक हो जाएगा मैं वादा करता हूं तुम्हारी मॉम जल्दी वापस आजाएगी मुझे लगता है मैं यह अपने साथ ले जाता हूं और यह भी आपका दिन अच्छा हो गुडबाई ओफिसर फिर भी सौक वाला आइडिया अच्छा था डाड़ी अब मॉमी के सुबा फ्रेग्रेंटी के साथ शुरू होती है गुड़ मॉर्निंग मिसेज में कितना अच्छा है उमीदा आपको अच्छी नींद आई होगी ओ हाँ इससे बहतर नहीं हो सकता था ओ नहीं, मैं कॉलेज के लिए लेद हो चुकी हूं हमें जल से जल तयार होना पड़ेगा ही, मेरी लिप्शिक कहा है मेरे पस किसी भी चीज के लिए टाइम नहीं है आज मैफ दिस्ट है अगर मॉम घर पर होती तो ऐसा कभी नहीं होता वो हमेशा सुबा तैयार होने में मेरी मदद करती थी और सारे कपड़ों को मुझे ही आरेंड करना पड़ेगा यह हाइलाइटर्स यह हॉरर मुवी के लिए मेक अप जैसा लग रहा है मैं यह बरदाश नहीं कर सकती लगता है यहाँ पर कुछ जल रहा है यह दुआ कहां से निकल रहा है क्या मेरी फेवरिट उड़ी नहीं कितनी बुरी सुबा है ठीक है रुको और डैडी का क्या डैडी उठो आप काम के लिए लेट हो मॉम के मेना सब कुछ बिगड़ चुका है देखो मैं कुछ आरेंग भी नहीं कर पाई हे मिया प्या तुम मेरे लिए कॉफी बना दोगी मैं मीटिंग के लिए लेट हो रहा हूँ पर मुझे कॉफी मशीन इस्तमाल नहीं करनी आती है मॉम की तरहा खेर आज मेरा एक जरूरी प्रेजेंटेशन है मुझे गुट लग विश्च करो गुट लग डाड़ी रुको मैं फस गई हूँ ओ क्या मुझे ऐसे ही जाना पड़ेगा एक आइडिया है मैं हुटी बाकवर्ट्स चालेंज कर रही हूँ हो गया खाना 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 प्लेट अभी भी खा ली है मॉम की रेसिपी बुक चलो शुरू करें आज मेन्यू में क्या है टोस्ट और एक्स समानी खटा हो चुका है हम कोकिंग स्टार्ट कर सकते हैं एक्स को सॉसेजेज और टेमेटोस के साथ मिक्स करो थोड़े रेसिपी में नहीं है पर आप ट्राइ कर सकते हो वाँ यह अच्छा नहीं देख रहा हो गया मैं हार मानता हूँ अब तुम्हारी बारी मिया आपको विश्वास है यह ठीक है हाँ हमें इसकी जरूरत है एक्सपेक्टेशन वर्सिस रियालिटी अब बगत आ गया केचन गे मास्टर पीसिस को चखने का नहीं शक्रिया खेट चलो देखते हैं कितना मज़दार फ्लेवर है क्या यह सोड़ा है मेरे पास एक बहतर आइडिया है हलो पीज़ा डिलिवरी मिसस मेट आपका लंच तैयार हो चुका है तुम यहाँ पर लेकर आई हो कितनी अच्छी बात है मुझे लग रहा है मैं सपनों में जी रही हूँ शक्रिया खेट कुछ तो बनाना ही पड़ेगा है ना यह रहा हमारा पीज़ा यही मुझे बहुत भूख लगी है उपस ओ नहीं यह क्या सदन है हमें बहुत मुश्किल कदम उठाने पड़ेंगे प्लीज मॉमी को इस बारे में मत पताना मॉम अपनी फैमिली को बहुत ज़्यादा मिस कर रही है पता नहीं वो क्या कर रही होंगे वो अभी बहुत बूरे हालात में होंगे डैडी मेरे पास आपके लिए बहुत बड़ा प्रोपोसल है एक हाउस पार्टी हाँ पूरे मज़े और सुबा तक म्यूजिक हो गया बहुत हुआ वेकेशन अब घर जाने का वक्त आ गया है अरोमा ओयल के साथ रिलाक्सिन मसाज के सा रहेगा ये सेशन खतम हो गया आप अराम करो मिसेस मेव हाउस पार्टी पूरी जोरो पर है वहाँ पर डान्स और गेम्स और बहुत मज़े हो रहे है चलो लड़को थोड़ा और ये हुई ना पार्टी ओ ये अच्छी बीट है मुझे पसंद आई तुम दोस्तों मैं बहुत खुश हूँ तुम आए क्या मैं तुम्हारे लिए कुछ कर सकता हूँ हाँ मेरे लिए प्लेट ढूंडो ये ठीक है हें तुम क्या कर रहे हो ये मेरी मॉम का पोट्रेट है ओ गेम ओवर रो मत बेबी हम ठीक कर देंगे ये मुझे दो समझ गया जा रहा हूँ रो मत सब ठीक हो जाएगा मैं वादा करता हूँ पार्टी खतम होने के बाद इसमें कोई शक नहीं है ये बहुत अच्छी पार्टी थी इस गंदीगी को साथ करने का वक्त आ गया है मॉम सब कुछ खुछ से ही कैसे संबाल लेती थी फियो मुझे तो अभी से ही पसी ना आ रहा है नहीं ओ किसी ने से पूरा नहीं खाया डैडी आपी कैसे खा सकते हैं इसमें जर्म्स है अब ठीक है यह ज्यादा अच्छा है शक्रिया हमें बहुत सारा खाम करना है पर हम हार नहीं मानेंगे कईया वाँ यह पिक्चर बहुत गंदी है हम इसे अभी ठीक करेंगे वाँ धोल के पीचे असली मोन अलीजा है पर मिया को आर्ट के बारे में ज्यादा नहीं पता उप्स मैं चाहती हो कोई इसे नोटिस ना करें डाडी क्या ठीक है सिरेंदर करो कौन मॉंस्टर यह क्या था लगता नहीं है यह कभी भी बड़े हो पाएंगे मिली पीट आपको सच में लग गई डाड लगता है आज के लिए काफी सफाई हो गई खासतोर से जब हमारे पास रोबोट वैक्क्यूम क्लीनर हो और जब हम हमारे फेवरेट ट्रो मूवीज देख रहे हो डिजिटल असिस्टेंट गुडीज को डिलिवर कर देगा डाड मुझे आपके मदद चाहिए हाँ बस एक मिनट हाँ यह बहुत बुरा है मुझे नहीं पता कि इस पिंपल का क्या करना है वाँ ठीक है मुझे इसके बारे में सोचने दो पर नस्दीख मत आना मुझे नहीं पता ही यह क्या चल रहा है हनी मुझे बहुत सारा काम करना है तुमसे बाद में बात करता हूँ और मेरी प्रॉब्लम का क्या फ्यू उमीद है यह पिंपल्स और ज़्यादा ना फैले मैं अतनी अनलगी क्यों हूँ यह दर्द हो रहा है काश मॉम यहां होती शायद एक मास मदद करे पदा नहीं उमीद है यह मदद करेगा क्या यह तो और भी ज़्यादा हो गए मैं इस तरह से कॉलिज नहीं जा सकती चलो देखे क्या मेकप छुपा पाएगा यही मुझे चाहिए था रेड टेंट के साथ आई लेनर ड्रॉ करो और फिर मिनरल पाउडर का इस्तमाल करो ओ नहीं अभी नहीं चलो बैटरी खतम हो गई ठीक है मुझे अब चीजे अपने हाथ में लेनी पड़ेंगी क्यों नहीं हाई लड़कियों यह तुमें क्या हो गया क्या तुमारे नीन पूरी नहीं हुई मिया तुम मुझे डरा रही हो लगता है मेकप एक्स्पेरिमेंट काम नहीं आया अब बस एक काम करने को बच्चा है यह कैसा दिन है डाड़ी मैं घर आ गई डाड़ी आप कहा हो क्या आप हाइड़ेंची खेल रहे है ठीक है तैयार हो या नहीं मैं आ गई ओ मॉमी मैंने आपको बहुत मिस्स किया वो कहां पर है ही पकर लिया यहां कोई नहीं है ड्रेसर में भी कोई नहीं है काफी अजीब है अच्छी बात है मैं पूरी तरह की ही हूँ इसका मतलब मुझे जो करना है मैं वो कर सकती हूँ मैं मेरे बाल डाय करूँगी और टाटू करवाऊंगी हाँ बाहुत लेट हो गया मिया क्या तुम घर आ चुकी हो पेंक आजकर ट्रेंड में है हनी ये टाटू कैसा रहेगा अपना टाटू चुन लो मुझे मेरे आम पर बटरफ्लाइड चाहिए जैसा तुम चाहो अग हम कुछ देर के लिए इंतजार करेंगे हाँ ये कैसा रहेगा नही मैं तुमें ये नहीं करने दूँगा खै ठीक है सर इसके जगा पर मुझे ले लो घटिया डाडी शान्त रहो तुमें सजा मिलेगी मुझे विश्वास नहीं होता कि ये हो रहा है हाँ हाँ मुझे हमेशे से ऐसा टाटू चाहिए था कैसा रहेगा अगर हम थोड़ी स्टाइलिंग करें ही मिया ये लो चॉक्रिट बार फिर भी ये बहुत अच्छे है मुझे जॉम्बी अपॉकलिफ्स बहुत पसंद है असली आक्शिन और बहुत सारे जॉम्बीज ओ क्या आपने उसका चेहरा देखा हमारे चिप्स खतम हो गए आप मेरे सा शियर करोगे ये नहीं बिलकुल नहीं तुम अपना खाओ ये ठीक बात नहीं है उप्स मॉमा के तर घर आ गई आप दर गए थे बिलकुल भी नहीं क्या ये आपने भी सुना वो हमारे लिए आए है शांत रहो मेरे पीछे आओ डाडी डिफेंस तयार है जॉम्बी अटाक के लिए तयार हो जाओ मैं भी तयार हूँ वही पर रुको ये वक्त है उनको दिखाने का कि हम कौन है यहां से चले जाओ तुम जॉम्बी तुम यहां नहीं आ सकते मॉम ये सब क्या हो रहा है मॉमी क्या ये सच में आप हो मैंने कुछ देल के लिए तुम्हें याद छोड़ दिया तो तुमने ये क्या कर दिया तुम्हें देखकर हमें बहुत खुशी हुई मेरे एंजल्स मैंने भी तुमको बहुत मिस्स किया तुम सफर करके बहुत ठक गई होगी आपको अराम करने की जरूरत है मैं इस दुनिया के सबसे खुश नसीब मॉम हूँ